आपको बता दें कि लगातार वेतन को लेकर केजरीवाल सरकार निशाने पर है। Twitter पर लगातार आपको बता दें केजरीवाल पर आम जनता अब कूद पड़ी है, उनको घेर रही है और ये कह रही है कि केजरीवाल जी आप वादे कुछ और करते हैं लेकिन धरातल पर कुछ और दिखाई देता है। चलिए सबसे पहले तो आपको बता दूं कि पंजाब में कुछ कर्मचारी पानी के टैंक पर चढ़कर भगवंत मान का के खिलाफ विरोध कर रहे थे कि उन्होंने तीन महीने से सैलरी नहीं दी है और इसी मुद्दों को लेकर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ मौजूद है भाजपा नेता बिनोद बछेती जी। सर बहुत स्वागत आपका the News में।
जी नमस्कार।
सर ये बताइए, लगातार हम देख रहे हैं कि जनता के साथ साथ अब भारतीय जनता पार्टी भी aam aadmi party पर निशाना साध रही है। दिल्ली में कई ऐसे कर्मचारियों को सैलरी नहीं दी गई है और aam aadmi party ने यह दमखम भरा है कि भाजपा आरोप लगा रही है, सैलरी टाइम पर मिल रही है। और इसके साथ ही केजरीवाल ने यह भी वादा किया था सर कि अगर एमसीडी चुनाव में हम जीत जाते हैं तो पहले महीने ही सारे कर्मचारियों को हम वेतन देंगे। ये बताइए क्या खुलासे हैं वो जो आज भाजपा करने वाली है?
देखिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal तो हर बात में झूठ बोलते हैं।
जी।
और देखिए, अभी मैं अभी एक दिल्ली सरकार की जो एक आरटीआई की रिपोर्ट आई, उसमें करीबन दिल्ली में पंद्रह हज़ार से ज़्यादा जो वॉलंटियर्स इनके जो, जो सिविल डिफेंस होते हैं, याद होगा आपको जून जुलाई की तपती हुई गर्मी में कि वो लाइट इंजन ऑफ और है ना लाइट ऑन, इस तरह से रेड लाइट पे कि कैसे पॉल्यूशन कम हो, उन युवाओं को जिनकी उम्र आगे बढ़ने की थी, जिनको दिल्ली सरकार के माध्यम से अच्छी शिक्षा देनी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने वहाँ पर इनको क्या किया कि इन्होंने इनको चौराहे पे खड़ा कर दिया, चौराहे पे इनको खड़ा कर दिया।
हम्म। जी। जी। हम्म। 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 हाँ जी। हम्म।
और उसके एवज में देखिए पंद्रह हज़ार से ज़्यादा सिविल डिफेंस है जो कि जिनको आज तक मतलब तनख्वाह ही नहीं मिली, वो रोज़ कभी दिल्ली सचिवालय कभी सीएम के आवास पर प्रदर्शन कर रहे हैं।
ठीक है। हम्म।
करीबन डीटीसी, डीटीसी के जो बीस हज़ार कर्मचारी है जिनको तीन तीन चार चार महीने से तनख्वाहें रोकी जाती है, फिर दी जाती है, फिर तीन महीने रोकी जाती है।
हम्म।
ऐसे ही जो अलग-अलग टाइप के जो लोग हैं, जो मतलब जैसे, अ, मोहल्ला क्लिनिक तो देखिए सब बंद हो गए हैं, लेकिन जो वहाँ पे डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ, सफाई कर्मचारी, जो बेचारा सफाई कर्मचारी भाई, उसकी तनख्वाहें तीन तीन चार चार महीने से नहीं है।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने वो जो पैसा इनकी तनख्वाह के लिए था, वो सारा पैसा अपने प्रमोशन पब्लिसिटी में लगा दिया, वो पैसा जहाँ जहाँ जिन जिन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं उनमें लगा दिया।
हम्म। हम्म।
तो दिल्ली की स्थिति तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है।
अच्छा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी तो दिल्ली के, अ, जो समाज के लिए, दिल्ली में जितने भी चाहे एमसीडी के कर्मचारी हो चाहे दिल्ली सरकार के कर्मचारी हो, उनके लिए हमेशा लड़, मतलब हमेशा लड़ती रही है, उनके अधिकारों के लिए हमेशा बात करती रही है।
ठीक है। हम्म।
लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal पे इन सब बातों का कहाँ असर हो रहा है?
अच्छा।
उनको लगता है कि दिल्ली तो हमारी मतलब बिल्कुल जागीर है, लेकिन इस बार निगम के चुनाव में आपने देखा होगा कि जिस तरह से इनका वोट प्रतिशत कम हुआ, ये बड़े इस पार्टी के अंत की शुरुआत हो गई है aam aadmi party के।
हम्म। अच्छा।
जब से सात तारीख को देखिए रिजल्ट आए हैं, आपने देखा होगा कि, अ, कि जिस तरह से दिल्ली में arvind kejriwal की स्टेटमेंट जो पहले रोज़ दिन में दस बार वो पीसी करता था, रोज़ अखबारों में छपता था, रोज़ सोशल मीडिया पे आता था, वो कहीं ना कहीं बहुत कम हो गया।
हम्म।
तो ये बात तो arvind kejriwal को भी लग रहा है कि जहाँ से दिल्ली से उन्होंने शुरुआत की थी, वहाँ से अब उनके मतलब समाप्ति का शुरुआत हो चुकी है।
अच्छा अच्छा सर, लेकिन एक तरफ arvind kejriwal ये कह रहे हैं कि 15 साल से BJP को हमने उखाड़ फेंका है और जनता परिवर्तन चाह रही थी। जिस तरीके से हमने पंजाब में सरकार बनाई, विधानसभा चुनाव में दिल्ली में हम वापस से आने वाले हैं और भाजपा देखती रह जाएगी। इस पर आपकी क्या टिप्पणी? और अलग से मैं ये भी पूछना चाहूंगी आपसे कि कहीं ना कहीं भाजपा ने यह आरोप लगाया है सर कि केजरीवाल की जो अकाउंट है वो खाली हो चुके हैं विज्ञापन के पीछे, इस पर क्या खुलासा?
देखिए सृष्टि जी, आपने बहुत अच्छा आपने सवाल किया है कि जिस तरह से मतलब इनका प्रॉपर जिस तरह से arvind kejriwal ने जो दिल्ली की मतलब आ, मैं आ, arvind kejriwal का कहना है कि भाजपा ने पंद्रह साल के जो कुशासन का मतलब उनको वो ख़त्म हो गया, मतलब कुशासन को हमने ख़त्म कर दिया।
जी जी जी
आप ये देखिए कि विधानसभा चुनाव में दिल्ली में arvind kejriwal जी को बावन परसेंट वोट पड़ा। इस बार जो निगम चुनाव हुआ उसमें वो बयालीस हो गया, मतलब दस परसेंट डाउन हो गया। BJP को पैंतीस परसेंट पड़ा था तो वो उनको चालीस हो गया, पाँच परसेंट BJP का बढ़ गया, बढ़े हैं।
अच्छा, BJP के वोट बढ़े हैं।
तो आप ये देखिए कि किसका अंत हुआ, अंत की शुरुआत aam aadmi party की हो गई। जिस तरह से दिल्ली में अराजकता फैल रही है, दिल्ली में तनख्वाहें नहीं हैं, दिल्ली में नया अस्पताल कोई नहीं बना, नया कोई स्कूल नहीं बना, नया फ्लाईओवर कुछ नहीं बना, दिल्ली में पॉल्यूशन पी डब्ल्यू डी की रोडों की बहुत हालत ख़राब है, दिल्ली दुनिया का सबसे दूषित शहर बन गया है, दिल्ली में हाहाकार मची हुई है।
जी बिल्कुल।
दिल्ली का मुख्यमंत्री ऐसा है कि जो मुख्यमंत्री तो है लेकिन अपने पास एक विभाग नहीं है, ऐसा मुख्यमंत्री जो केवल प्रचार मंत्री बना हुआ है इस पार्टी के प्रचार के लिए।
अच्छा, विभाग क्यों नहीं है, क्या लगता है सर आपको?
भाई देखिए, देखिए ऐसा ना कि उनको तो हमेशा जब जब देखिए जब वो एनजीओ चलाए तो एनजीओ से वहाँ उन्होंने क्या वहाँ से भाग गए, जब सरकारी अधिकारी थे तो वहाँ उन्होंने वहाँ से भाग गए, जब वो मतलब एक इंडिया अगेंस्ट करप्शन के नाम पे आंदोलन किया और कहा कि हम लोग स्वरा मतलब हम लोग लोकपाल की बात करते थे, ये बात करते, आज वो सारे मुद्दे छोड़ दिए। तो वो तो भगोड़े टाइप के हैं, उनकी जो प्रवृत्ति वो भगोड़ा है और वो नहीं चाहते कि कल मेरे ऊपर कोई ब्लेम आए।
अच्छा।
दिल्ली में इतना बड़ा सृष्टि जी शराब घोटाला हुआ, आज़ादी के बाद मुझे लगता है कि दिल्ली में पहली बार इस तरह इतना बड़ा, मतलब मैं कहता हूँ बोफोर्स हो या तुम्हारा कॉमनवेल्थ घोटाले हो या टू जी थ्री जी घोटालों से कहीं गुना ज़्यादा घोटाला जो हो गया वो शराब घोटाला है। वो इसलिए है कि उस मतलब शराब की जो पॉलिसी थी उसने दिल्ली के बहुत सारे गरीबों के घर बर्बाद कर दिए। दिल्ली में गली गली में शराब की दुकानें खुल गई। जो arvind kejriwal जी ने 2011 में एक किताब लिखी थी स्वराज, और कहा था कि स्वराज, इस किताब में उन्होंने लिखा कि हम अगर कभी हमें मतलब देश की और दिल्ली की जनता का सेवा करने का मौका मिलेगा तो हम क्या-क्या करेंगे।
जी जी जी।
तो उसमें उन्होंने पेज नंबर 114 पे उन्होंने लिखा है, कॉलम नंबर 3 पे, कि जो शराब की पॉलिसी कैसे बनी, उसमें लिखा था उन्होंने कि भाई अगर हमें हमारी सरकार आई तो शराब पॉलिसी को हम डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करेंगे। उन्होंने कहा शराब का जो के ठेकों में शराब में जो भ्रष्टाचार होता है वो एमएलए और जो सरकारी कर्मचारियों की मिलीभगत से होता है, लेकिन हमारी सरकार आएगी तो हम नहीं करेंगे।
ठीक है।
तो उन्होंने उस किताब में लिखा था कि अगर कभी हमें मौका मिला सरकार में आने का तो हम करेंगे कि हम ग्राम सभा, मोहल्ला सभा, कीर्तन मंडलियों से पूछेंगे कि भाई क्या यहाँ ठेका खुलना नहीं चाहिए, नहीं खुलना चाहिए।
जी।
किताब में तो उन्होंने बड़ी बड़ी ज्ञानवर्धक बातें की, लेकिन जब ये दिल्ली में शराब की पॉलिसी लागू की, कोरोना की सेकेंड लहर में जब दुनिया मतलब अपनी जान बचाने के लिए लगी थी, आर्थिक तंगी से ले जान बचाने के लिए लोग इधर अपड़ा तपड़ी भाग रहे थे, इनके हॉस्पिटल फेल हो गए गए थे, इनके मोहल्ला क्लिनिकों पर ताले लग गए थे, इन्होंने ऑक्सीजन के हाहाकार मचा दी थी।
हाँ जी, हाँ जी। आर्थिक तंगी से जूझ रही थी जी।
उस चोरी छुपे में इन्होंने वो शराब पॉलिसी साइन करी और उसके बाद इन्होंने जो स्वराज में जो लिखे हुए जो जिस तरह का ज्ञान arvind kejriwal जी दुनिया को बांटते हैं, उसके विपरीत इन्होंने गली गली में शराब की दुकानें खोल दी। मैंने अपने जीवन काल में कभी पूरे देश में कहीं नहीं देखा कि एक बोतल के साथ एक बोतल फ्री हो रही है, एक पेटी के साथ एक पेटी फ्री हुई है। देश की राजधानी दिल्ली जो इंडिया गेट, कुतुब मीनार और देश की राजधानी के रूप में जानी जाती थी, दिल्ली शराब की नगरी के नाम में आते। लोग यूपी से, हरियाणा से, पंजाब से, पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग आते थे, ट्रेन पकड़ के, गाड़ियाँ लेकर के, तीन तीन चार चार पेटी शराब की ले रही। हमारे रिश्तेदार भी फ़ोन करते थे, भाई साहब घर में शादी है, ज़रा वो मंगाना। तो मैंने कहा क्या मंगाना? मुझे लगा भाई शादी में कुछ सामान मंगाएंगे, कुछ साड़ी कपड़े कुछ मंगाएंगे, ड्राई फ्रूट मंगाएंगे चांदनी चौक के जो, जो खाड़ी बाबड़ी के। हमें थोड़ी पता कि हमारा रिश्तेदार व्हाट्सएप में हमें कह रहा है भाई दो पेटी के पैसे भेज रहा हूँ, दो पेटी फ्री भिजवा देना। तो इस तरह का जो
अच्छा, मतलब इसका दुष्प्रभाव दिल्ली की जनता पर बहुत तरीके से पड़ा।
दिल्ली को ऐसा बना दिया, दिल्ली की जनता को ऐसा कर दिया इन्होंने कि लगता है भाई दिल्ली में तो केवल बेवड़ों का शहर हो गया, ये तो शराबियों का शहर हो गया, इस तरह का इन्होंने बना दिया।
अच्छा।
तो लेकिन दिल्ली की जनता का हम लोग धन्यवाद करते हैं, भारतीय जनता पार्टी के हम दिल्ली प्रदेश के सभी लीडर्स का धन्यवाद करते हैं कि जिन्होंने इस पॉलिसी का प्रदर्शन किया, जितने ठेके थे वहाँ प्रदर्शन किए गए, तब जाके दिल्ली सरकार की चोरी पकड़ी गई, हजारों करोड़ रुपए का घोटाला हुआ और इन्होंने ये पॉलिसी वापस की। तो ये है दिल्ली के मुख्यमंत्री के दिन। पानी नहीं है सृष्टि जी, पानी की स्थिति खराब है, लोगों के घर में बिल आ रहे हैं, बिजली
दूषित पानी का भी समस्या हम लगातार ग्राउंड पर जाते रहते
दूषित पानी, पानी नहीं है। दूषित तो देखिए आज की डेट में दिल्ली मुझे लगता नहीं कि पाँच दस परसेंट घरों में जल बोर्ड का पानी आता हो। जो जल बोर्ड घोटाला, जो जल बोर्ड हमेशा प्रॉफिट में रहता था, आज वो करीब पचास हज़ार से ज़्यादा, पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा के घोटाले में है आज देखिए है ना। तो इस तरह डीटीसी की बस देखिए, जो डीटीसी की बसें कांग्रेस के कार्यकाल में थी, उसका नई बसें इन्होंने कोई नहीं खरीदी, जो इन्होंने खरीदी उसमें भी बहुत बड़ा घोटाला है।
ठीक है।
उसी तरह स्कूल निर्माण में जो कमरे इनके जो बनाए इन्होंने के कमरों का, आज देखिए टॉयलेट जो, जो टॉयलेट बने हैं, टॉयलेट को भी क्लासरूम में इन्होंने काउंट कर दिया। जो ठेकेदार को पैसे दिए गए, टॉयलेट के भी जो पैसे जो बनाने के स्कूल के अंदर जो वॉशरूम में टॉयलेट बनाए गए, उसके पैसे ठेकेदार को क्लासरूम के नाम से दिए गए।
इसी तरह इनका जो जल बोर्ड हो गया, बहुत सारे ऐसे हैं कि जो इन्होंने ये जिस तरह से इन्होंने अन्ना जी के साथ जो इन्होंने बेईमानी करी, अन्ना जी के साथ जो उन, उनके ईमानदारी के साथ जो छल किया, इन्होंने प्रशांत भूषण जी, शांति भूषण जी, कुमार विश्वास जी, किरण बेदी जी, ऐसे अनगिनत जो नाम थे जिनके इन्होंने विश्वास को जीत करके उनके साथ धोखा दिया।
जी।
ये व्यक्ति जब उनको धोखा दे सकते हैं तो आम जनता तो इनके लिए कुछ नहीं है। arvind kejriwal के लिए केवल सत्ता है, लेकिन जिस तरह पंजाब में देखिए आए दिन वहाँ हत्याएं हो रही है, किसान वहाँ प्रदर्शन लगे हैं, सब लोग वहाँ पानी की टंकी पे करने लोग आप, आप वहाँ आत्महत्या करने पे लगे हैं।
जी।
आज पंजाब जो हमेशा हमारे देश का एक बहुत मजबूत प्रदेश था, आज वहाँ बिल्कुल स्थिति अफरा तफरी मची हुई है।
बिल्कुल।
तो ये बड़ा ही शर्म की बात है। मतलब।
ठीक है, तो ये थे हमारे साथ बिनोद बछेटी जी। सर बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि कहीं ना कहीं लगातार ये बातें देखी जा रही है कि सैलरी को लेकर केजरीवाल घिर रहे हैं और पंजाब में कानून व्यवस्था सर चरमराई हुई है। लगातार आप Twitter पर देख सकते हैं किस तरीके से पंजाब में कानून व्यवस्था धराशायी, और भगवंत मान ये कह रहे हैं कि पंजाब में शांति है, अमन है। खैर देखने वाली बात होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं भाजपा ने यह भी दावा किया है कि आने वाले समय में दिल्ली की विधानसभा चुनावों में केजरीवाल को कड़ी टक्कर भाजपा देगी। और एक तरफ केजरीवाल ने यह भी कहा है कि भाजपा को हमने एमसीडी चुनाव में दिखा दिया। खैर ये बात जनता डिसाइड करेगी। आप हमें बताइए कि जिस, जिस तरीके से सैलरी को लेकर दिल्ली सरकार घिर रही है लगातार, आपकी इस पर क्या राय है? फिलहाल बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका बातचीत करने के लिए।